सब्सक्राइब कीजिए रोयल टीचर को एजूकेशन संबनी न्यूस तुरंत पाने के लिए बोड परिक्षा के विद्यार्थियों के अलावा कक्षा एक से आठ नौवी वा ग्यार्वी के सभी विद्यार्थी होंगे क्रमोनत आदेश हुआ जारी जने इस प्रकार करने हैं आपको क्रमोनत सभी कक्षाओं को अलग-अलग जारी होंगे प्रमान पत्र कि और विद्यारति के चलते Mहामारी के चलते अब विद्यालें में परिक्षा type नहीं होगा सिर्φे दसवी और बार्वी करिक्शा के ही परिक्षाएं ली जाएगी बाकी सभी कर्षाओं की परिक्षाएं नहीं ली जाएगी किसी भी विद्यार्थी को विद्याले में बुलाकर उसकी परिक्षा नहीं ली जाएगी चाहिए वह सरकारी विद्याले में पढ़ रहा है या प्राइवेट विद्याले में पढ़ मैं अध्यूंकों बिना परिक्षा लिंए उनको कर्मोनत करना होगा दिखा देता हूं मैं आपको वह Spirit the दोस्तों आपको प्रमान पत्र भी देना होगा घीए आप प्रिक्षा लिए रही करने के बहुक्रीा सब पास प्रमाणपत्र का प्रावूप देना होगा देखे दोस्तों यह वह आदेशो प्रारंबिक शिक्षा पंचायती राज विभाग रास्तान वीकानेर की ओर से जारी हुआ है जिसमें लिखा गया है कि कोरोना संक्रमन से बचाओ के लिए राज्यम में लोगडाउन के चलते समस् निर्णे एं उझारी निर्देशों की पालना में कक्सा 1-8 यहां द्यान से सुनिए कक्सा 1-8 के समस्त छात्र छात्राओं को आगामी उच्ष करमोनत करने का निर्णे लिया गया है दोस्तों प्रारंबीक शिक्षा का विभाग है राष्थान पंचायती राज जो विभाग बीकानिर है और मादेमीक शिक्षा का विभाग है उन्हें दोनों दारा अलग-अलग आदेश जारी किया गया है दोनों आदेश में आपको दिखाऊंगा कक्षा 9 वी मोई 11 के लिए अलग साया आदेश जारी हुआ है इस समझ में इसकूल शिक्षा विभाग के संभाग जिला ब्लॉक इस्तरी अधिकारियों संस्था प्रदानों के लिए प्रबोधन या क्रियान वे यह तु निमना अनुसार निर्देश जारी किये जाते हैं पॉइंट नंबर एक कि लॉगडाउन के चलते हैं सासंद्वारा लिये गए निर्णे के अनुसार किसी भी संस्था में प वो सर्फ वर्तमान सत्र में ही लागू रहेगा आगामी सत्र में लागू नहीं रहेगा क्यों रहेगा उसका कारह भी आप जानते हैं कि कोरोना वाइरस की वज़े से इस सत्र में परिक्सायोजन नहीं हो सकता पॉइंट नमबर दो है कक्षा एक से आठ तक के समस्त कक्षाओं के विद्यार्थियों को अपनी कक्षा में कर्मोनत माना जाएगा तथा वे आगामी उच्छ कक्षा के लिए प्रवेश ये तू योग्य होंगे पॉइंट नमबर थर्ड कक्षा आठ वा कक्षा पांच के लिए जारी किये जाने वाले प्रमान पत्रों अन्य सेस कक्षाओं के लिए जारी किये जाने वाले प्रमान पत्रों के लिए प्रत्थक से जारी किये जा रहे हैं यानि अगर ककषा पाँच का विद्यारति है उसके लिए परमानपत्र अलग होगा कर्मोनत्य आगमी कक्षा में प्रवेत क्या रओस पोर्टल पर संपन की जा सकती है सभी कक्षाओं के लिए ओन्लाइन स्केयर की जा अधा इई लर्निंग की प्रक्रिया उच कक्षा में करमोणनती के नुगरोप जारी रहेगी विद्यार्थी घर बेठे अध्यान जारी रखेंगे अस्तु समस्त शिक्षा अधिकार्थी सेक्सिक प्रसासक संस्था प्रदानेव शिक्षक उक्ता अनुशा नियम्मित प्रभो नाम यानि यहां पर पहले माता का नाम आएगा यह कॉलम बना रहखा है माता का नाम पुत्र को से ओनि लिए चनिसि विद्च्षा का नाम को आगामी कक्सा 9 के लिए कर्मोनत किया जाता है यह पर्मानपत्र कक्सा 8 की योगिता पूर्णता आगामी कक्सा में परवेश के लिए वैद होगा उसके बाद आपको दिनांग लगानी है हस्ताकसरक संस्तापरदान मैं मोहर लगा के उनके विद्यार्थियों को देनी है ये तो ककसा 8 का परफॉर्मा बताया दिया अब ऐसी परकार आपको ककसा 5 के लिए भी परमान पत्र जारी करना होगा ये देखे यहां लिखा है ककसा 5 फिर आप वही आपको पूरा भरना है नीचे शील साइन लगा के देना है बाता थी ककसा 1 से 4 के लिए तो ये परफॉर्मा ककसा 1 से 4 के लिए अलग है यहां आपको उपर ककसा दरशानी होगी कक्सा 1, 2, 3, 4 जो भी है वो दर्शानी होगी इसके बाद वही वापस बढ़ना है नाम पिता का नाम माता का नाम जनम्तिती विद्याले का नाम आगामी कक्सा जो भी है करमोनत की या प्रमान पत्र कक्सा की योगिता आगामी कक्सा में प्रवेश के लिए वालवेद होगा वह इसके लिए भी दोस्तों मोदर में खिष्टाने अलग से देश कईये हैं क्योंकि इसमें अलग निरदेश जारी करने चाहें का करण रहता है क्यों चरोड हैं एक से लगा के लिए या शेयर नौभीं्य और ग्यारवी के लिए वहीं कछा च तो उनका मुल्यांकन समग्रों रूप से करके दिया जाएगा प्रमान पत्र यह देखे जाते हैं यह है वह माधिमिक शिक्षा का आदेश जो कक्षा नौवी के लिए लागू रहेगा जो कक्षा दस में और बारा में करमोनत किये जाने हैं जो भी अध्यंद्रत अब तक के समग्रों मुल्यांकन यानि तीन परक प्रतम परक दित्य परक अर्दवार्शिक परिक्षा सहसेक्षी गति विद्यों में भागिदारी तथा 17 में विद्यार्थी के समग्रों प्रदशन को आधार बनाया जाएगा अब इसमें एक उदान भी दिया गया है मैं आ आपको देनई एक दो Sono टिन चार उसके बाद विशियृ तो निर्धाइश पूर्णाइंक कितने है वह आपको यहां दरचाने आहे उसके बाद अरदवार्शिक प्रिक्षा के बारह कितने होतें हैं तीनों परक के कितने होते हैं गति विद्यों information into показ और दौर्णने को आज प्राप्तांक है तो यहां आमने देखिए पूरांग तो पहले तो निर्दाइत विशे में पूरांग 100 के 100 आएंगे उसके बाद अर्दवार्शिक परिक्सा में उसके 70 मैं से 30 आए हैं ठीक है पूरांग 70 मैं से 30 प्राप्तांग है तो यहां पे 30 इंटू 50 भाग 70 करेंगे त तो जितने आए हैं 15 इंटू 20 बटे 30 इसी प्रका सहस है कि गती विद्यों में सत्र के विद्यार्थी के समग्र प्रदशन है तू प्रदत अंक 25 हो तो बारांग की गणना इस प्रका होगी उसके बाद आपको 22, 10 और 25 छोड़के 57 विद्यार्थी द्वारा अरजित प्राप्त तांक है वो 57 होंगे इसी के अनुरूप आपको प्रतेक विशे का अंकलन करना है साथी 9 और 11 के सभी विद्यार्थियों को 11 और 12 के 10 और 9 और 11 के विद्यार्थियों को 10 और 12 में करमोनत माना जाएगा इसके बाद दोस्तों इसको एक प्रमान पत्र भी जारी करना है वो इस इसमें विद्याले का पूरा नाम आएगा करमोनती प्रमान पत्र प्रमानित किया जाता है कि यहां विद्यार्थी का नाम पुत्र पुत्री पिता का नाम माता का नाम जनम्ति थी वर्ग यानि सामानिय वर्ग पिछड़ावार गनूं से जन जाती जो भी है वो उसके बाद देसार नंबर सत्र दोजाओं उनिश बीस में स्विध्याले की कक्षा नौवी या इग्यार्वी में नेमित विद्यार्थी के रूप में अध्यानत रहा जिसमें भी अध्यानता उसके उपर आप टिक मार्क कर सकते हैं राइट का निशान लगा सकते हैं और उक्त विद्यार मार्क लगाएं और साथ ही ग्यारवी का वच्चा है तो बारा नंबर के उपर राइट मार्क लगाएं यहां पर आप समस्ता परदान के रस्ताक्सर मैं मोहर यूडाइस कोट डाल दीजिए दिनांग डाल दीजिए तो यह कक्षा कर्मोनती का प्रमाणबत्र हो जाएगा उसके बाद आप ध्यान में यह रखें बात कि यहां पॉइंट नंबर पांस दिया गया कक्षा इंटरफेस ऑफ लर्निंग एनेंजमेंट कारेकर्म के माध्यम से आगामी कक्षा की अध्यानत सामगरी उपलप्त करवाते हुए ओन्लाइन अध्यान कराया जाएगा वोगत शिथिलन प्रमान पत्र केवल 19-20 में ही लागू होंगे तो साथियों यह था महत्मूर निर्दे तुरन पाने के लिए